Hello friends, once again I am gonna welcome you all to Annipal films. तो दोस्तों एक बार फिर से हाजिर हूँ मैं आपके साथ एक नई movie को लेकर। movie बहुत ही इंटरेस्टिंग है, कहीं मत जाइए, stay tuned with Annipal films. So without any delay I am gonna start the explanation. Movie शुरू होती है और हम टोनी को किसी के पीछे भागते हुए देखते हैं। दरअसल टोनी जिसे पकड़ रहा है वो कोई और नहीं बल्कि एक चोर है और बहुत देर तक भागने के बाद फाइनली टोनी चोर को पकड़ लेता है। दरअसल टोनी एक police officer है और इसके बाद हमें दिखाया जाता है इस movie का टाइटल the soulmate. अब हम देखते हैं कुछ लोग बस में सफर कर रहे हैं। तभी एक यंग बॉय बस में चढ़ता है जो कि थोड़ा गुंडा टाइप का नजर आ रहा था। वो एक ओल्ड लेडी को उसकी सीट से उठने के लिए कह रहा था। उसके मना करने पर वो उसे धमका रहा था। उस बस में काफी पैसेंजर्स मौजूद होते हैं, लेकिन कोई भी उस गुंडे आदमी को जवाब देने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था। वहीं सबसे लास्ट सीट पे एक लड़की बैठी थी जो कि उस आदमी का वीडियो शूट कर रही होती है और जैसे उस गुंडे की नजर लड़की पर पड़ती है वो उसे भी धमकाना शुरू कर देता है। वो उससे कहता है कि अगर अभी के अभी तुमने ये वीडियो नहीं डिलीट किया तो तुम जानती नहीं हो कि तुम्हारा क्या हश्र होने वाला है। और इस गुंडे को ये सब करता हुआ देख एक आदमी घूर रहा था और यही है इस कहानी का लीड कैरेक्टर। इसका नाम जंगसू है। जंगसू को घूरता हुआ देखकर वो गुंडा उसे कहता है कि अभी के अभी अपनी नजरें नीचे कर लो और तभी जंगसू उसके पास उठकर आता है। बस में मौजूद सभी लोगों को ऐसा लग रहा था कि शायद जंगसू अब इसे मजा चखाएगा, लेकिन जंगसू जैसे गुंडे के पास पहुंचता है वो उसे कहता है अरे सॉरी सर, मुझसे गलती हो गई। वो उससे कहता है मेरा तो बस स्टॉप आने वाला है और मैं अभी के अभी यही उतर जाऊंगा। इतना कहते ही जंगसू बस से नीचे उतर जाता है। जंगसू के पीछे पीछे वो लड़की भी नीचे उतर जाती है। वो भागकर जंगसू के पास पहुंचती है और उससे कहती है कि आप दिखने में तो स्पोर्ट्स पर्सन लग रहे हैं, फिर आखिर आपने बस में क्यों कुछ नहीं कहा? ये तो सरासर नाइंसाफी है, आपको कुछ न कुछ तो बोलना ही चाहिए था। उसकी इतनी सारी बातें सुनकर जंगसू सबसे पहले उसे चुप करवाता है और फिर उससे कहता है कि मैं कोई समाज सेवी नहीं हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ अपने काम से काम रखना चाहता हूँ। लड़की को जंगसू की ये बातें सुनकर बहुत गुस्सा आता है। वो उसकी पीठ पर एक जोर का मुक्का मारती है और फिर वहाँ से भाग निकलती है। जंगसू ये देखकर थोड़ा चौंक तो जाता है, लेकिन फिर वो बिना कोई रिएक्शन दिए वहाँ से आगे की ओर बढ़ जाता है। दरअसल जंगसू का एक पर्सनल जिम है और वो एक जिम ट्रेनर है। एक दिन रोज की तरह जब वो अपने जिम में काम कर रहा था तभी उससे एक डॉक्टर का कॉल आता है जो कि उसे बधाई देते हुए कहते हैं कि तुम्हें डोनर मिल चुका है और अब तुम्हें जल्द से जल्द पैसों का इंतजाम करना होगा। जंगसू डॉक्टर से कहता है आप बस मेरी बेटी का इलाज करिए, पैसों का इंतजाम हो जाएगा, चाहे उसके लिए मुझे अपनी जिम ही क्यों ना बेचनी पड़े। अब हम जंगसू की बेटी किम को देख पाते हैं जो कि बहुत ही क्यूट है और वो अक्सर बीमार रहा करती है। वो एक बड़े से टेडी बियर को अपने सामने रखकर उससे फाइटिंग कर रही थी और उछल उछल कर उसे मार रही थी। तभी जंगसू वहीं पर आ जाता है और उसे जोर की डांट लगाता है। वो अपनी बेटी से कहता है किम, मैंने तुम्हें मना किया है ना बहुत ज्यादा भाग दौड़ करने के लिए। अपने पिता की डांट सुनकर वो थोड़ा सैड हो जाती है। तभी जंगसू उसे समझाते हुए कहता है कि अभी तुम्हारा हार्ट थोड़ा सा वीक है और जब डॉक्टर अंकल तुम्हारा इलाज कर देंगे और जब तुम स्ट्रॉन्ग गर्ल बन जाओगी तो तुम आराम से बहुत जंप लगाना। और फिर जंगसू खुश हो जाती है। दरअसल जंगसू सिंगल पेरेंट है, वो अपनी बेटी को अकेला ही पाल रहा है बिकॉज कुछ साल पहले उसकी वाइफ की डेथ हो चुकी है और वो भी एक एक्सीडेंट में। जंगसू अपनी बेटी का बहुत ख्याल रखता है। वो डेली उसे स्कूल ड्रॉप करने जाता है, फिर उसके लिए ब्रेकफास्ट बनाता और उसकी पसंद की हर वो काम करता है जैसा कि वो चाहती है। और अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है सीधा टोनी के पास। टोनी जो कि एक police officer है, वो दूर खड़ा अपनी गर्लफ्रेंड को देख रहा है क्योंकि वो फिश बेच रही है। वो उससे वहाँ से चलने के लिए कहता है। तभी वो टोनी से कहती है कि जब तक मैं अपनी पूरी फिश नहीं बेच लूंगी तब तक मैं यहाँ से नहीं हिलूंगी। और अब रोज की तरह टोनी एक लेडी को पैसे देता है और वो उससे टीना के सारे फिश को खरीदने के लिए कहता है और वो लेडी बिल्कुल ऐसा ही करती है। जैसे ही टीना की सारी फिश बिक जाती है वो भागकर टोनी के पास आ जाती है। अब नेक्स्ट डे सीन शिफ्ट होता है पुलिस स्टेशन का, जहाँ पर एक आदमी चिल्लाते हुए पुलिस स्टेशन के अंदर घुसता है। वो टोनी पर चिल्लाते हुए कहता है कि मेरा डॉग कहाँ है, अभी तक तुम सभी लोग मेरे डॉग को क्यों नहीं ढूंढ पाए। टोनी उस आदमी को शांत करवाते हुए कहता है हम जल्द ही आपके कुत्ते को ढूंढ लेंगे। अब उसी रात टोनी कुत्ता ढूंढने के लिए निकल जाता है। वो आसपास लोगों से पूछताछ कर रहा था, तभी उसे गाड़ी में कुछ लड़कियां जाती हुई दिखाई देती हैं। दरअसल वो चिल्ला भी रही थी, जिससे ये साफ जाहिर था कि कोई उन्हें किडनैप करके ले जा रहा है। टोनी फटाफट से उस गाड़ी का पीछा करता है। थोड़ा आगे जाने पर वो गाड़ी तो कहीं गायब हो जाती है, लेकिन उससे सामने जंगसू दिखता है और उसके पास भी एक बड़ी सी गाड़ी थी। टोनी जंगसू के पास जाता है। वो उससे कहता है मुझे तुम्हारी गाड़ी को चेक करना है। तभी जंगसू उससे कहता है तुम मेरी गाड़ी चेक कर सकते हो, गाड़ी में तो कुछ भी नहीं है और मैं एक सीधा साधा जिम ट्रेनर हूँ। लेकिन टोनी को जंगसू के बात पर बिल्कुल विश्वास नहीं था और अब वो ये डिसीजन लेता है कि वो जंगसू को फॉलो करेगा। नेक्स्ट डे टोनी जंगसू की जासूसी में लग जाता है, जहाँ पर जंगसू अपनी बेटी को स्कूल छोड़ने जा रहा था। वो जैसे ही अपनी बेटी को वहाँ पर छोड़कर गाड़ी को टर्न करता है, उसकी बेटी स्कूल में ना जाकर किसी दूसरी बिल्डिंग में जाने लगती है और टोनी ये सब कुछ देख रहा था, लेकिन उसकी बेटी के पास ना जाकर सबसे पहले जंगसू को फॉलो करते हुए वहाँ से निकल जाता है। जंगसू कुछ दूर आगे चलने पर अपनी गाड़ी को रोक देता है और उसके पीछे पीछे टोनी भी आ रहा था। टोनी इमीडिएट गाड़ी से उतरता है और उसकी गाड़ी की फोटो खींचने लगता है। जंगसू टोनी को ऐसा करते हुए देख लेता है। वो उस पर गुस्सा करते हुए कहता है कि आखिर तुम मेरे पीछे क्यों पड़े हुए हो, लेकिन टोनी बिना कुछ बोले वहाँ से निकल जाता है। रास्ते में जाते हुए टोनी कुछ लड़कों को देखता है। उसे ऐसा लग रहा था कि इनमें से शायद मैं किसी को पहचानता हूँ। दरअसल ये लोग कल रात वाले ही लोग हैं जो कि लड़कियों को किडनैप कर अपने साथ लेकर जा रहे थे। इससे पहले कि टोनी इन सबको फॉलो कर पाता, वो गाड़ी इनकी आंखों से कहीं ओझल हो जाती है। उसी रात टोनी अपने फ्रेंड्स के साथ एक बार में पार्टी कर रहा था। जब वो वहाँ से निकलता है तो उसके हाथों से एप्पल छूटकर नीचे की ओर गिर जाते हैं। कोइंसिडेंटली जंगसू भी वहाँ जाता है। वो टोनी की बिना कोई मदद किए हुए अपनी बेटी को लेकर वहाँ से चला जाता है। तभी टोनी अपने दोस्तों से कहता है मुझे तो इस आदमी पर पूरा शक है क्योंकि इसका बिहेवियर मुझे कुछ ठीक नजर नहीं आ रहा और मुझे तो ऐसा लग रहा है कि दाल में जरूर कुछ काला है। तभी टोनी का ही एक फ्रेंड जो कि police officer था, वो टोनी से कहता है तुम कुछ ज्यादा ही सोच रहे हो। वो उसे बताता है मैं जंगसू को बहुत सालों से जानता हूँ और वो बहुत ही सीधा इंसान है, वो सिर्फ और सिर्फ अपने काम से काम रखता है। नेक्स्ट डे टोनी जंगसू का पीछा करते हुए एक जगह पर पहुंचता है जहाँ पर उसे कहीं से लड़की के चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है। वो जंगसू को छोड़कर उस आवाज के पीछे भागता है। तभी टोनी पहुंचता है एक सुनसान गली में, जहाँ पर वो क्या देखता है कि बहुत सारे गुंडे मिलकर एक लड़की को पीट रहे हैं और उसे कहीं बिल्डिंग के अंदर की ओर ले जा रहे हैं। इस समय जंगसू वहाँ पर कुछ नहीं कर सकता था क्योंकि वो वो पूरी तरह से निहत्था और अकेला था। तभी टोनी क्या नोटिस करता है कि वो गुंडे उससे बार बार मोबाइल के बारे में पूछ रहे हैं, लेकिन वो लड़की बहुत चालाक थी। वो अपने मोबाइल फोन को चुपके से झाड़ियों के बीच में फेंक देती है। टोनी समझ जाता है कि मोबाइल में कुछ न कुछ तो जरूर है। जैसे ही वो लोग लड़की को अंदर लेकर जाते हैं, टोनी फटाफट उस जगह पर पहुंचता है और मोबाइल फोन को अपने हाथ में ले लेता है। टोनी उस फोन को लेकर तुरंत ही अपने फ्रेंड माइकल के पास पहुंचता है और वो भी एक police officer था। अब ये दोनों फोन में राज जाने की कोशिश करते हैं, जहां पर इन्हें पता चलता है कि एक बड़ा सा गैंग है जिसने बहुत सारी लड़कियों को अपने साथ बंदी बनाकर रखा हुआ है और कहीं ना कहीं ये गैंग लड़कियों की तस्करी का काम कर रहा है। दरअसल इस लड़की ने पूरे गैंग की वीडियो रिकॉर्ड कर ली थी और यही वजह थी कि वो लोग उसे टॉर्चर कर रहे थे और उसे जबरदस्ती मोबाइल छीनने की कोशिश कर रहे थे। तभी इसी बीच टोनी के मोबाइल फोन पर एक कॉल आता है, जहां पर टोनी को उसके नए घर की चाबी देने के लिए बुलाया जाता है। आपको बता दूं, टोनी ने अभी जल्द ही एक नया घर खरीदा है और आज उसे अपने घर की चाबी मिलने वाली है, जिसके कारण वो बहुत खुश है। तभी माइकल टोनी से कहता है कि मैंने कुछ research किया है और मुझे ऐसा लगता है इस केस के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए तुम्हें इस जगह पर विजिट करना चाहिए। टोनी तो बिल्कुल निडर था, वो तुरंत ही अपनी गाड़ी को निकालकर अकेला ही उस जगह पर चला जाता है। और अब हमें जंगसू को दिखाया जाता है, जो कि एक सुपरमार्केट में अपनी बेटी के लिए टॉय लेने के लिए आया है। लेकिन जैसे ही वो सुपरमार्केट से बाहर निकलता है, उसकी गाड़ी तो वहाँ थी ही नहीं। पूछताछ करने पर उसे एक कॉल आता है, जहाँ पर उसे पता चलता है कि उसकी गाड़ी तो पुलिस वाले उठा ले गए हैं और तभी उसकी नजर टोनी पर पड़ती है। जंगसू टोनी को जैसे ही देखता है, उसे ऐसा लगता है हो ना हो ये काम इसी का है। अब जंगसू टोनी से अपनी गाड़ी वापस लेने के लिए उसका पीछा करने लगता है। टोनी जल्द ही माइकल की बताई हुई जगह पर पहुंच जाता है और फिर क्या था, उसके सामने खड़ी हुई थी गुंडों की फौज, जो कि वहीं पर टोनी को बहुत मारती है और उससे मोबाइल फोन देने के लिए कहती है। टोनी इस वक्त बहुत ज्यादा घायल हो चुका था और तभी होता है यहाँ एक बड़ा खुलासा और सामने निकल के आता है टोनी का फ्रेंड माइकल, जो कि लड़कियों की तस्करी करने वालों का लीडर था। वो जैसे ही टोनी को घायल अवस्था में देखता है, वो उस पर हंसते हुए अपने गुंडों से कहता है कि मैंने तो सिर्फ इसे मोबाइल फोन लेने के लिए कहा था, तुमने तो इसे मार मार कर अधमरा ही कर दिया। टोनी माइकल का ये रूप देखकर पूरी तरह से हैरान हो जाता है, लेकिन तब तक यहाँ पर टोनी का पीछा करते करते जंगसू भी पहुँच जाता है और इससे पहले कि जंगसू कुछ समझ पाता, ये लोग उसे भी मार पीट कर वहीं फेंक देते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। जल्दी एम्बुलेंस आती है और इन दोनों को हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहाँ पर पता चलता है कि टोनी इस वक्त पूरी तरह से कोमा में जा चुका है। टोनी के बगल वाले ही बेड पर जंगसू भी लेटा हुआ था, लेकिन टोनी इस वक्त बचने की हालत में बिल्कुल नहीं था। और फिर क्या था, टोनी की आत्मा उसके शरीर से बाहर निकल कर आ जाती है। टोनी की आत्मा सभी से जाकर पूछती है, क्या मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ? लेकिन कोई भी उसे देख ही नहीं पा रहा था। और इधर जंगसू का ट्रीटमेंट चल रहा था और जैसे ही उसे होश आता है, वो सबसे पहले अपनी बेटी के बारे में पूछता है। उसकी बेटी जो कि उसका ख्याल रखने के लिए रात भर जग रही थी, तभी जंगसू से कहता है कि तुम रात भर जगी हो, इसलिए तुम्हें इस वक्त सो जाना चाहिए। जंगसू काफी ठीक महसूस कर रहा था, इसलिए जैसे ही वो वहाँ से जाने के लिए निकलता है, बाहर आते ही उसे टोनी की आत्मा दिखाई देती है। जंगसू अपने सामने टोनी को खड़ा देखकर घबरा जाता है, क्योंकि उसके बगल में ही बेड पर टोनी लेटा था, जो कि इस वक्त पूरी तरह से कोमा में जा चुका था। वो टोनी को देखकर हैरान था कि आखिर अगर टोनी वहाँ है तो ये कौन है। अब टोनी ये समझ जाता है कि जंगसू मुझे देख सकता है। जंगसू टोनी को भगाने की कोशिश करता है, लेकिन उसका तो टोनी पर कोई असर नहीं हो रहा था। जंगसू अपने सामने टोनी का भूत देखकर काफी घबरा जाता है। वो जोर जोर से भूत भूत कह चिल्लाने लगता है। जब उसे होश आता है तो डॉक्टर उससे कहती है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके सर में काफी चोट आई है, जिसकी वजह से ही आपको हेलुसिनेशंस हो रहे हैं। और वहीं नर्स के बगल में टोनी भी बैठा हुआ था। तभी जंगसू नर्स से पूछता है, क्या तुम इस आदमी को देख पा रही हो? नर्स जंगसू पर हंसते हुए कहती है, आप तो पूरे पागल हो चुके हैं, यहाँ तो मेरे और आपके अलावा कोई है ही नहीं। नर्स के जाते ही जंगसू हॉस्पिटल से बाहर निकल कर आ जाता है। टोनी भी भाग कर उसके पीछे आता है। वो जंगसू से रिक्वेस्ट करता है कि मुझे आपकी मदद चाहिए, लेकिन जंगसू उसकी बात का कोई जवाब नहीं देता। तभी हॉस्पिटल में टोनी से माइकल मिलने के लिए आता है और वहाँ पर टोनी की गर्लफ्रेंड ली भी बैठी हुई थी। माइकल ली से कहता है कि तुम टोनी का अच्छे से ख्याल रखो और जैसे ही इसे होश आएगा तुम्हें सबसे पहले इससे मेमोरी कार्ड के बारे में पूछना है, क्योंकि जिस केस की मैं स्टडी कर रहा हूँ उसके लिए इस मेमोरी कार्ड का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ली को माइकल पर बहुत ट्रस्ट था क्योंकि वो तो टोनी का फ्रेंड था। टोनी ली को समझाने की कोशिश करता है कि माइकल उस गैंग से मिला हुआ है, ये अच्छा आदमी बिल्कुल नहीं है, लेकिन ली तो उसे देख ही नहीं सकती थी। और इसी कॉन्वर्सेशन के दौरान माइकल के फोन पर एक कॉल आता है और वो तुरंत ही वहाँ से चला जाता है। टोनी भी उसे फॉलो करते हुए उसके पीछे जाता है, जहाँ पर वो माइकल के साथ अपने पुलिस चीफ को देखता है। दरअसल पुलिस चीफ भी माइकल से मिला हुआ था और ये पूरी की पूरी एक गैंग थी जो कि लड़कियों की तस्करी करते थे। टोनी ये सब कुछ देखकर हैरान था। पुलिस चीफ माइकल से कहता है कि मेमोरी कार्ड अब तक मिला कि नहीं। रिप्लाई में माइकल कहता है कि अभी तक मेमोरी कार्ड के बारे में कोई पता नहीं चल पाया है। इस पर पुलिस चीफ माइकल पर चिल्लाते हुए कहता है कि तुम्हें मेमोरी कार्ड के साथ ही मेरे सामने आना है, नहीं तो तुम मुझे अपना चेहरा भी मत दिखाना। और अब माइकल ये प्लान बनाता है कि सबसे पहले वो जंगसू को पकड़ेगा, क्योंकि उस दिन मौका वारदात पे जंगसू भी वहाँ मौजूद था। टोनी को जैसे इस बात के बारे में पता चलता है कि ये लोग जंगसू को पकड़ने वाले हैं, वो इमीडिएटली जंगसू के पास जाता है और उससे वार्न करने की कोशिश करता है कि खतरनाक गैंग के लोग जिसमें कुछ पुलिस वाले भी शामिल हैं, आज वो तुम्हें पकड़ने के लिए आने वाले हैं। लेकिन जंगसू तो अब भी टोनी से डरा हुआ था। टोनी उसे समझाने की कोशिश करता है कि मैं तुम्हें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता, मैं तो तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ, लेकिन जंगसू उसकी कोई बात नहीं सुनता और वो वहाँ से चला जाता है। और फिर क्या था, माइकल अपनी गैंग के साथ जंगसू को उठाकर अपने साथ ले जाता है, लेकिन कैसे भी मार पिटाई करके जंगसू वहाँ से भाग निकलता है और इसमें टोनी भी उसकी मदद करता है। और फाइनली जंगसू को ये यकीन हो चुका था कि टोनी जो भी कह रहा है वो सच कह रहा है। और इधर हॉस्पिटल में हम ली को देखते हैं जो कि टोनी को लेकर बहुत परेशान थी। वो टोनी के सामने बहुत रोती है। वो उससे कहती है कि तुम्हें जल्द ही होश में आना होगा, क्योंकि मैं तुम्हारे बिना अकेले नहीं रहना चाहती, मुझे सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे साथ ही रहना है। टोनी ली को देखकर काफी इमोशनल हो जाता है। वो उसे बताना चाहता है कि मैं तुम्हें इस तरह से छोड़कर नहीं जाना चाहता था, लेकिन ये सब कुछ माइकल की वजह से हुआ है। तभी वहीं पर ली को एक मेमोरी कार्ड नजर आता है। वो तुरंत ही मेमोरी कार्ड को अपने हाथ में ले लेती है और फिर उसे माइकल के हवाले करने जाती है। टोनी उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ली उसकी कोई भी बात नहीं सुन पा रही थी। अब टोनी के पास कोई और ऑप्शन नहीं था, इसलिए वो मदद के लिए भागकर जंगसू के पास जाता है। लेकिन इधर जंगसू अपनी बेटी को ढूंढ रहा था क्योंकि उसकी बेटी कहीं गायब हो गई थी। जंगसू उसे बहुत ढूंढने की कोशिश करता है लेकिन वो उसे कहीं नहीं मिलती। तब तक टोनी जंगसू के पास पहुंचता है और वो उसे कहता है मुझे तुम्हारी मदद चाहिए, लेकिन इस वक्त जंगसू टोनी की कोई भी मदद नहीं कर सकता था क्योंकि वो अपनी बेटी को लेकर बहुत परेशान था। तभी टोनी जंगसू को बताता है कि मुझे पता है तुम्हारी बेटी आखिर कहाँ है। टोनी जंगसू को बताता है कि किम अक्सर स्कूल के बाद इस बिल्डिंग में जाया करती थी और अब वो दोनों वहीं पहुंच जाते हैं जहाँ पर किम बेहोश पड़ी हुई थी। जंगसू अपनी बेटी को लेकर तुरंत ही हॉस्पिटल पहुंचता है, जहाँ पर डॉक्टर्स उसे बताते हैं कि जल्द से जल्द मुझे किम का ऑपरेशन करना होगा वरना किम को बचाना मुश्किल हो सकता है। जंगसू इस बात से बहुत सैड हो जाता है। और फिर यहाँ से जंगसू की स्टोरी फ्लैशबैक में जाती है। जंगसू के पहले की कहानी में हम देख पाते हैं कि जंगसू बहुत अच्छा इंसान है, वो हमेशा सबकी मदद किया करता था। एक दिन अर्ली मॉर्निंग जंगसू अपनी फैमिली को लेकर कहीं जा रहा था, तभी रास्ते में उसे एक गाड़ी दिखती है जो कि पूरी तरह से उल्टी हुई पड़ी थी और वो बहुत बुरी कंडीशन में थी। वो देखता है उस गाड़ी के अंदर कोई आदमी भी मौजूद है। वो अपनी गाड़ी को साइड में लगाकर फटाफट से उस आदमी की मदद करने के लिए जाता है। वो कैसे भी करके गाड़ी में फंसे हुए आदमी को बाहर की ओर निकाल लेता है, लेकिन तब तक सामने से एक तेज स्पीड का ट्रक आ रहा था और वो ट्रक आगे खड़ी टोनी की कार को टक्कर मारते हुए वहाँ से निकल जाता है। और यहाँ पर होता है एक भयानक एक्सीडेंट, जहाँ पर जंगसू की वाइफ की इमीडिएटली डेथ हो जाती है और उसकी बेटी का हार्ट भी उसी दिन से खराब हो जाता है। और इसी के साथ ये स्टोरी प्रेजेंट में आ जाती है, जहाँ पर दुखी बैठा जंगसू टोनी को बताता है कि यही कारण है कि मैं किसी की मदद नहीं करना चाहता, क्योंकि अगर उस दिन मैंने उस आदमी की मदद ना की होती तो शायद आज मेरी वाइफ जिंदा होती और मेरी बेटी की भी यह हालत ना होती। वो टोनी से कहता है कि उस दिन की मदद को लेकर मैं आज भी पछता रहा हूँ और यही वजह है कि मैं किसी की मदद नहीं करना चाहता। जंगसू की ये बातें सुनकर टोनी भी उसे मदद के लिए फोर्स नहीं करना चाहता। दूसरी तरफ हम ली को देखते हैं जो कि इस वक्त मेमोरी कार्ड लेकर माइकल के पास पहुंच चुकी थी और वो माइकल को मेमोरी कार्ड दे देती है। दूसरे दिन डॉक्टर्स ली को बुलाते हैं, जहाँ पर वो उसे बताते हैं कि टोनी की हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। वो उससे कहते हैं ये भी हो सकता है कि हम टोनी को कोमा से बाहर ही ना निकाल पाए, शायद हम उसे नहीं बचा सकते हैं, जिसकी वजह से ली बहुत दुखी हो जाती है। वो टोनी के साथ बिताए गए अपने अच्छे पलों को याद करती है और उन्हें याद करके बहुत इमोशनल हो जाती है। तभी टोनी क्या देखता है कि दूसरे दिन वही गाड़ी आती है जिसमें वो उसकी गर्लफ्रेंड ली को उठाकर ले जाते हैं, लेकिन इस वक्त टोनी कुछ नहीं कर सकता था क्योंकि वो तो उसकी आत्मा थी। वो भागकर जंगसू के पास जाता है और वहाँ उसे मदद मांगने की कोशिश करता है, लेकिन जंगसू तो ऑलरेडी बहुत परेशान था क्योंकि उसके पास अपनी बेटी के ऑपरेशन के लिए पैसे ही नहीं थे। टोनी जंगसू से बिना कुछ कहे वहाँ से वापस जाने लगता है। तभी जंगसू टोनी को रोकता है और उससे कहता है बताओ तुम्हें क्या मदद चाहिए। टोनी फटाफट से उस गाड़ी का नंबर देता है जिसमें वो गुंडे ली को उठा कर ले गए थे। ये लोग फटाफट से लोकेशन पर पहुंच जाते हैं, जहाँ पर टोनी क्या देखता है कि उन लोगों ने ली को रस्सी से बांध कर रखा हुआ है। दरअसल इन लोगों ने ली को इसलिए किडनैप किया ताकि वो माइकल से मेमोरी कार्ड ले सके, क्योंकि माइकल चीफ पुलिस को मेमोरी कार्ड नहीं देना चाहता था, क्योंकि टोनी की मौत का जिम्मेदार वो चीफ पुलिस को मानता था, क्योंकि माइकल कभी भी टोनी को मरता हुआ नहीं देखना चाहता था, वो तो बस उसे जख्मी करना चाहता था। लेकिन चीफ के ऑर्डर पर उसके गुंडे उसे मार देते हैं। तभी जंगसू अपने फ्रेंड और टोनी को लेकर अंदर की ओर जाता है, जहाँ पर वो छुपते छुपाते ली को ढूंढने की कोशिश करते हैं और फाइनली ये उस जगह पर पहुंच चुके थे जहाँ पर उन लोगों ने कुछ लड़कियों को बांध कर रखा हुआ था। तभी वहीं पर कुछ गुंडे आ जाते हैं जो कि इन पर हमला कर देते हैं। जंगसू इनमें से एक गुंडे को पकड़ लेता है और उससे चीफ का पता पूछता है और जैसे उसे चीफ का एड्रेस मिलता है वो फटाफट उसे पकड़ने के लिए पहुंच जाता है। जंगसू जल्द ही चीफ को ढूंढकर उसकी धुलाई शुरू कर देता है, लेकिन इतने में ही वहाँ पर पुलिस आ जाती है और वो सभी जंगसू को पकड़ लेते हैं, क्योंकि वो चीफ पुलिस तो उनका सीनियर ऑफिसर था और किसी को भी तो उस पर शक ही नहीं था। लेकिन इससे पहले कि ये लोग जंगसू को वहाँ से ले जा पाते, माइकल इन्वेस्टिगेशन टीम के साथ वहाँ पहुँच जाता है, क्योंकि ली की यह हालत देखकर कहीं ना कहीं उसे अपने ऊपर बहुत पछतावा हो रहा था। उसने एक बहुत अच्छा दोस्त खो दिया था। माइकल को जल्दी अपनी गलती का एहसास हो चुका था, इसलिए वो चीफ की सारी करतूतों के बारे में डिपार्टमेंट को बता देता है। लेकिन चीफ माइकल के ऊपर गन तान देता है। इतने में ही जंगसू पीछे से उस चीफ पुलिस की धुलाई कर देता है और उधर टोनी भी अपनी पूरी ताकत लगाकर चीफ को घायल करने के लिए उस पर बर्फ के टुकड़े बरसा देता है और फाइनली पुलिस ने चीफ को अपने कब्जे में ले लिया था। अब जल्द ही ये लोग सारी लड़कियों को बचा लेते हैं और टीना को भी वहाँ से छुड़ा कर ले जाते हैं। टोनी जंगसू की मदद के लिए उससे थैंक यू कहता है और फिर उससे कहता है, आज मैं तुम्हारी आखिरी मदद चाहता हूँ। इस पर जंगसू कहता है, बोलो तुम्हें क्या चाहिए? टोनी जंगसू को बताता है कि मैंने अपनी गर्लफ्रेंड ली के लिए एक नया घर खरीदा था, लेकिन इससे पहले कि मैं उसे इस घर के बारे में बता पाता मेरे साथ ये हादसा हो गया। वो कहता है, मैं चाहता हूँ कि तुम ली को उसके नए घर पे ले जाओ और वो जंगसू के हाथ में कीस को थमा देता है। अब जंगसू ली को उसी घर के पास ले जाता है। वो उसे टोनी के बारे में पूरी कहानी बताता है। तभी जंगसू ली से कहता है कि तुम्हें अपनी आंखें बंद करनी होंगी और फिर बहुत धीरे से अपनी आंखों को खोलनी होगी, जिससे तुम टोनी को अपने सामने देख पाओगी। और वो ऐसा ही करती है। वो जैसे ही अपनी आंखों को खोलती है उसके सामने टोनी खड़ा था। ली टोनी को देखकर बहुत खुश हो जाती है। वो उसे देखकर बहुत रोती है। तभी टोनी इमोशनल होकर उससे कहता है, मैं तुम्हें ऐसे छोड़कर कभी भी नहीं जाना चाहता था, लेकिन शायद किस्मत को यही मंजूर था और देखो मुझे तुम्हें बीच में ही छोड़कर यहाँ से जाना पड़ा। वो उससे कहता है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं हमेशा ही तुम्हारे आसपास रहूंगा और अगर तुम्हें कभी भी किसी भी चीज की जरूरत हो तो तुम हमेशा जंगसू के पास जा सकती हो, वो बहुत अच्छा आदमी है। यहाँ पर दोनों बहुत रोते हैं, बहुत इमोशनल सीन दिखाया जाता है। और फिर हम हॉस्पिटल में टोनी की बॉडी को देखते हैं जहाँ पर उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। तभी डॉक्टर्स जंगसू को सजेस्ट करते हैं कि वो टोनी का हार्ट निकालकर किम को लगा दे, यानी कि जंगसू की बेटी को, और इन सब के लिए टीना भी राजी हो जाती है। ये एक खतरनाक ऑपरेशन था, इसके लिए एक हार्ट स्पेशलिस्ट को बुलाया जाता है। जंगसू जैसे ही उस डॉक्टर को देखता है वो उससे कहता है, मैंने आपको पहले कहीं देखा है, और जल्दी उसे याद भी आ जाता है। वो उससे कहता है, मैंने आपकी जान बचाई थी। तभी डॉक्टर जंगसू से कहते हैं कि मैंने आसपास के लोगों से पता करने की भी कोशिश की, लेकिन तुम्हारा कोई पता नहीं चला, और किस्मत का खेल देखो, आज तो तुम मेरे सामने ही खड़े हो। तभी डॉक्टर जंगसू से पूछते हैं, जिसका ऑपरेशन होने जा रहा है क्या वो तुम्हारी बेटी है? इस पर जंगसू हाँ में जवाब देता है। तभी डॉक्टर कहते हैं, वो तुम्हारी नहीं बल्कि मेरी भी बेटी है। वो जंगसू को बताते हैं कि मैं इस ऑपरेशन का एक भी पैसा नहीं चार्ज करूंगा। डॉक्टर की ये बातें सुनकर तो जंगसू की खुशी का ठिकाना ही नहीं था और फाइनली उसके बेटी का ऑपरेशन सक्सेसफुल हो जाता है। अब जंगसू मन ही मन सोचता है कि उसे मदद का फल मिल गया, तो अगर आप किसी की मदद करते हैं तो जाहिर बात है कि उसका फल आपको जरूर मिलेगा। और इसी हैप्पी और इंस्पिरेशनल एंडिंग के साथ ये movie यहीं पर खत्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आपको ये movie कैसी लगी हमें ये comment सेक्शन में जरूर बताएं। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching the video.